ये देखिए कितने क्रिस्पी पकोड़े बनकर तैयार हुए हैं।
Hey, I got a confession. Been losing all momentum. Just because.
बेसन और दाल वाले पकोड़े तो आपने कई बार बनाकर खाए होंगे, लेकिन आज जो पकोड़े की रेसिपी मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ वो ना ही बेसन से बनेंगे और ना ही दाल से। घर में रखे बस कुछ ही सामान से बने ये क्रिस्पी पकोड़े बच्चे हों या बड़े सब खूब पसंद करेंगे। तो चलिए आलू के ये क्रिस्पी पकोड़े बनाना शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ निर्मला। मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
ये नए तरीके के क्रिस्पी पकोड़े बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे आलू। तो यहाँ पर नए आलू का काफ़ी अच्छा सीज़न चल रहा है, लेकिन आप पुराना नया कोई भी आलू ले सकते हैं। मैंने तीन बड़ी साइज़ के कच्चे आलू लिए हैं। तो सबसे पहले हम आलू को ऐसे छील लेते हैं। तो इन पकोड़ों को बनाने के लिए हमें सिर्फ आलू चाहिए होंगे, यानी इसमें प्याज वगैरह कुछ भी नहीं जाएगा। आलू को हमने अच्छे से छील लिया है और आलू काले पड़ जाते हैं, तो इससे बचने के लिए हम इन्हें डाल देंगे पानी के अंदर। और अब हम इन्हें ग्रेट करेंगे। तो ग्रेट करने के लिए इस तरह के ग्रेटर का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। ये थोड़ा मोटी जाली वाला है, लेकिन यदि आपके पास नॉर्मल ग्रेटर है ना, जैसे गाजर वगैरह हम जिससे कद्दूकस करते हैं, तो उसका इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। अब एक एक करके आलू हम पानी में से निकालेंगे और इन्हें ग्रेट कर लेंगे। तो बहुत ही आसानी से ये ग्रेट हो जाएंगे। इस तरह आप लंबाई में आलू को पकड़ें ताकि जो आलू के लच्छे हो ना वो भी हमें लंबे लंबे ही मिलें। तो इस तरह से आलू को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब ये ग्रेट किया हुआ आलू भी काला पड़ जाता है, तो इससे बचने के लिए इसमें हम पानी डाल देंगे। तो अब जो बचे हुए आलू होंगे वो हम इस पानी में ही ग्रेट कर लेंगे। तो इस तरह से मैंने पानी इसमें डाल दिया है, तो अब ये बिल्कुल काला नहीं पड़ेगा और सारे आलू इस बोल के ऊपर मैं ग्रेटर रखकर ऐसे कद्दूकस कर लूँगी। तो देखिए कितना सारा स्टार्च आलूओं में निकला है। तो इसे हम एक दो बार पानी से अच्छे से धो लेते हैं, क्योंकि जितना अच्छे से हम आलू का स्टार्च निकाल देंगे पकोड़े उतने ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तो दो बार पानी डालकर मैंने धो लिया है और अब इस छलनी के अंदर इसे डाल लेते हैं ताकि आलू का जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। इस तरह से खिले खिले आलू के लच्छे तैयार हैं। इसे दूसरी मिक्सिंग बोल में ट्रांसफ़र करेंगे और इसमें बाकी चीज़ें ऐड कर लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच लहसुन का पेस्ट, आधी छोटी चम्मच या जितना तीखा आप पसंद करते हैं Red Chilli Flakes ले लेंगे, आधी छोटी चम्मच डालेंगे काली मिर्च का पाउडर और अब स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर लेंगे। और ये जो पकोड़े हैं वो बढ़िया क्रिस्पी बने, आपस में बाइंड हो जाएं, इसके लिए इसमें आधा कप कॉर्नफ्लावर का इस्तेमाल करेंगे। अब यदि आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप फिर चावल के आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यदि चावल का आटा भी नहीं है तो जो पोहा होता है ना चिवड़ा, उसको पीस करके उसका इस्तेमाल कर लें। बस सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। इन पकौड़ों में ज़्यादा मसाले नहीं जाते हैं और ये इसी तरह से ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अब अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे दो मिनट ऐसे ही छोड़ देते हैं ताकि आलू का जितना भी पानी हो वो रिलीज़ हो जाए। फिर बाद में हम इससे पकौड़े बनाएंगे।
तो जब तक ये रेस्ट ले रहा है, हम एक टिप बना लेते हैं इन पकौड़ों के साथ सर्व करने के लिए। तो मैंने ये लगभग एक चौथाई कप मेयोनीज़ ले ली है और इसमें दो तीन चम्मच टोमेटो केचप ऐड कर लेंगे और इसी के साथ इसमें एक चौथाई चम्मच डालेंगे Red Chilli Flakes. साथ ही मैं डाल रही हूँ इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच मिक्स्ड हर्ब्स, एक चौथाई छोटी चम्मच पिज़्ज़ा सीजनिंग ऐड करेंगे और थोड़ा सा ही नमक ऐड कर लेंगे। तो इससे ये डिप होगी ना वो बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो पकोड़े थोड़े नॉर्मल हैं और ये डिप थोड़ी सी हम स्पाइसी बना देंगे तो पकौड़ों के साथ खाने में बढ़िया लगेगी। ये डिप आप नहीं बनाते हैं तो सिंपल आप टोमेटो केचप के साथ भी ये पकोड़े सर्व कर सकते हैं। और चलिए दो मिनट में ही आलू ने जितना भी पानी था वो छोड़ दिया है, तो आप देख सकते हैं कितना पानी इसमें से निकल आया है। तो इस पानी को तो हम साइड में कर देंगे, एक बार थोड़ा सा आलू को ऐसे मिक्स कर लेते हैं। तो बहुत ही सिंपल है इन पकौड़ों को बनाना और जब बच्चों को छोटी मोटी भूख सताए तब आप फटाफट से ये पकौड़े आप बनाकर उन्हें दे सकते हैं, वो खूब इंजॉय करेंगे। अब क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा ऐसे पोर्शन उठाएंगे और इसे हाथों में ऐसे प्रेस करेंगे। तो प्रेस करने से जितना भी इनका पानी होगा एक्स्ट्रा वो भी निकल आएगा और ये इस तरह से गोल शेप में होकर बाइंड हो जाएगा। तो बाइंड होने से जब पकौड़े तलेंगे तो वो खुलेंगे नहीं और एक्स्ट्रा जितना भी कॉर्नफ्लावर होगा वो निकल जाएगा, क्योंकि यदि ज़्यादा कॉर्नफ्लावर पकौड़ों में रह जाता है तो वो पकौड़े को च्यूवी बना देता है। तो इस तरह से निचोड़ निचोड़ कर हम सारी गोल बॉल इन लच्छों से तैयार कर लेंगे। तो ये मैंने सारे पकौड़े बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब यदि आप इन पकौड़ों को स्टोर करना चाहें तो फ्रीजर के अंदर इन्हें स्टोर कर दें और जब सर्व करना चाहें तब इन्हें फ्राई करके सर्व करें। और यहाँ पर कढ़ाई के अंदर मैंने इन पकौड़ों को तलने के लिए तेल भी गर्म होने के लिए चढ़ा दिया था। तो पहले एक पकौड़ा डालकर हम देख लेते हैं, इनमें अच्छे बबल्स आ रहे हैं तो बाकी के पकौड़े भी डाल देते हैं। और जैसे हमने पकौड़ा डाला है वो हल्का होकर तेल के ऊपर तैरने लगा है। तो जब पकौड़े अच्छे से फ्राई हो जाएंगे तेल के ऊपर ही तैरने लगेंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जब आप पकौड़े डालें ना तो कुछ सेकंड के अंतराल में डालें और हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में ही पकौड़े डालें, क्योंकि हमने इसके अंदर कॉर्नफ्लावर इस्तेमाल किया है तो पकौड़े आपस में चिपक जाते हैं। तो जैसे मैंने अभी लेफ्ट में पकौड़ा डाला है तो बाद में हम दूसरे साइड में पकौड़ा डाल देंगे। इस तरह कुछ सेकंड के अंतराल में जब पकौड़े डालेंगे ना तो ये बिल्कुल भी आपस में चिपकेंगे नहीं और अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। फिर किसी चम्मच की हेल्प से थोड़ा सा हम इसे चला देते हैं ताकि यदि कोई पकौड़ा आपस में चिपक भी गया है वो हट जाएगा। अब कुछ सेकंड में देखिए जो पकौड़े हैं उनका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है। अभी हमें इन्हें और अच्छे से फ्राई करना है। तो जब पकौड़े अच्छे फ्राई हो जाएंगे तो ये बढ़िया लाल हो जाएंगे। इस तरह से जब हम पकौड़ों को बढ़िया से फ्राई करके लेते हैं तो ये ज़्यादा ऑयल को भी एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। और ये देखिए कितने सुंदर गोल गोल आलू के पकौड़े बन करके तैयार हुए हैं। लग रहे हैं ना फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग। तो चलिए इन पकौड़ों को टोमेटो केचप और इस मेयोनीज डिप के साथ हम सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स अब सुनिए इनका क्रिस्पीनेस।
है ना, कितने ज़्यादा क्रिस्पी। तो फ्रेंड्स, आप ज़रूर से एक बार ये पकौड़े बनाएं। मुझे उम्मीद है आपको ये पकौड़ों की रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और जब भी आप ये रेसिपी ट्राई करें, प्लीज़ अपनी फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये सिंपल लेकिन टेस्टी पकौड़ों की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ एक स्माइल के साथ इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। मेरी ऐसी और भी रेसिपीज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। मैं फिर से मिलूंगी आपको एक ऐसी और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए रखें अपना ढेर सारा ख्याल।